Hello friends, welcome to A24 Knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO employee provident fund organisation India की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में और इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो अभी नोटिफिकेशन है ये आपका शॉर्ट नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी किया गया है, जो कि फ्रेंड्स एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में इसे रोजगार समाचार में इस पर आपको इसका जो अपडेट है वो देखने को मिलता है। बात करते हैं फ्रेंड्स इसकी डिटेल अपडेट के बारे में और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। साथ में फ्रेंड्स आप यहाँ पर इस नोटिफिकेशन को चेक कर सकते हैं। वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम का आपको फ्रेंड्स लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। तो जैसा आप यहाँ पर देख रहे होंगे एसएससी एंड स्टेनो की ये वैकेंसी है, जिसकी डिटेल्स आपको जो ऑफिशियल शॉर्ट नोटिस है वो फ्रेंड्स Jobrasta डॉट कॉम पर देखने को मिल जाएगा। बात करते हैं फ्रेंड्स अब इसके नोटिफिकेशन मीन्स शॉर्ट नोटिस के बारे में। तो ये फ्रेंड्स इसका ऑफिशियल शॉर्ट नोटिस है EPFO मुख्य कार्यालय श्रम एवं रोजगार मंत्रालय भारत सरकार। इसमें recruitment to the post of social security assistant means SSA and stenographer post के लिए आपका यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जो कि friends employees provident fund organisation में आपका यहाँ पर रहेगा। अब बात करते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए सबसे पहले ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपके यहाँ पर जारी किए गए हैं एसएससी और स्टेनोग्राफर पोस्ट के लिए, जो कि EPFO में आपके रहेंगे। इसके अलावा अगर आप एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपको एग्जाम फीस या फिर जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो हर एक पोस्ट के लिए आपको अलग-अलग पे यहाँ पर करनी होगी। इसके अलावा जो डिटेल ऑफ एसेंशियल क्वालिफिकेशन है, नंबर ऑफ वैकेंसीज है, एज लिमिट है, वो आपको यहाँ पर दी गई है। सबसे पहले बात करते हैं फ्रेंड्स हम social security assistant SSA post के लिए। तो यहाँ पर देखिए बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए, किसी भी स्ट्रीम में आपके पास बैचलर डिग्री है आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। साथ में टाइपिंग स्पीड रिक्वायर्ड रहेगी 35 word per minute in English या फ्रेंड्स 30 word per minute in Hindi computer पर आपकी यहाँ पर टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। अब या तो इंग्लिश में टाइपिंग आपको आनी चाहिए या हिंदी में आनी चाहिए और साथ में बैचलर डिग्री आपके पास होनी ज़रूरी है। इसके बाद फ्रेंड्स जो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है यहाँ पर फ्रेंड्स इस पोस्ट के लिए वो है 2674 पोस्ट। इसमें जो एज लिमिट है वो फ्रेंड्स आपका 18 से 27 साल रहेगा, मतलब जो मिनिमम एज है वो 18 साल, मैक्सिमम जो एज है वो 27 साल आपकी रहेगी और ये क्लोजिंग डेट पर आपकी काउंट की जाएगी। एज रिलैक्सेशन भी आपको मिल जाएगा। अगर आप रिजर्व कैंडिडेट है ओबीसी, एससी, एसटी, पीएच के, तो आपको अपर एज में छूट मिल जाती है। स्केल ऑफ पे की बात करें तो लेवल पे का आपका जो है लेवल 5 का पे मैट्रिक्स रहता है, जिसमें 29,200 से 92,300 रुपये सैलरी आपकी रहेगी। तो ये फ्रेंड जानकारी है social security assistant SSA post के लिए।
इसके बाद है स्टेनोग्राफर पोस्ट। स्टेनोग्राफर में फ्रेंड्स जो मिनिमम क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है वो बारहवीं क्लास पास आउट आपसे मांगा गया है, क्योंकि वैकेंसी है स्टेनो की तो फ्रेंड्स यहाँ पर स्किल टेस्ट नॉर्म्स भी आपके रिक्वायर्ड रहते हैं, जिसमें सबसे पहले है डिक्टेशन। इसमें देखिए 10 minutes at the rate of 80 words per minute आपका यहाँ रिक्वायर्ड रहेगा और जो ट्रांसक्रिप्शन है वो 50 मिनट्स इंग्लिश में या 65 मिनट्स हिंदी में कंप्यूटर पर आपका रिक्वायर्ड रहता है। ये इसकी मिनिमम एलिजिबिलिटी कंडीशंस है। इसमें जो वैकेंसी है ये आपकी एक सौ पिचासी है, जिसमें आपका एज क्राइटेरिया मिनिमम जो एज है वो अट्ठारह साल, मैक्सिमम जो एज है वो सत्ताईस साल रहेगी और ये भी क्लोजिंग डेट पर काउंट होगी। अगर आप रिजर्व कैंडिडेट हैं तो आपको अपर एज में छूट यहाँ पर मिल जाती है। इसके बाद फ्रेंड्स स्केल ऑफ पे की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर देखिए जो सैलरी है वो लेवल फोर की आपकी रहेगी। इसमें पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ रुपये आपकी सैलरी रहती है। ये आपको स्केल ऑफ पे यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इसके बाद पेमेंट ऑफ फीस की बात कर लेते हैं तो अगर आप S C, S T, P H, female candidate या एक्स सर्विसमैन हैं तो कोई भी फीस आपकी यहाँ पर नहीं लगती। पर इसके अलावा जो अदर कैटेगरीज हैं जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, इनके लिए सात सौ रुपये फीस आपको यहाँ पर पे करनी होगी और फीस आप ऑनलाइन मोड में जमा करवाएंगे। इसके बाद आपसे कहा गया है वैकेंसीज कम या ज़्यादा की जा सकती हैं as per government of India rules. Link जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का ये फ्रेंड्स एक्टिवेट हो जाएगा 27 मार्च 2023 को। अप्लाई आप कर सकते हैं 26 चार 2023 तक। तो फ्रेंड्स 27 मार्च 2023 से 26 अप्रैल 2023 तक आप इसमें ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। और जो कंप्लीट डिटेल्स हैं regarding vacancies, online application, selection process, general instructions, वो फ्रेंड्स E P F India dot gov dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पर जल्दी ही आपको इसका अपडेट देखने को मिलेगा। तो ये फ्रेंड्स इसका शॉर्ट नोटिस है जो कि आप चेक कर सकते हैं। EPFO का ये फ्रेंड नोटिफिकेशन एसएससी एंड आपके स्टेनोग्राफर पोस्ट के लिए निकाला गया है, जिसमें एसएससी की दो हज़ार छह सौ चौहत्तर और स्टेनोग्राफर की एक सौ पिचासी वैकेंसी आपकी रहती हैं। अब ये फ्रेंड्स इसका न्यू नोटिस है। अगर बात करें देखिए सिलेक्शन प्रोसेस की, सिलेक्शन प्रोसेस फ्रेंड्स इसका देखिए अगर ओल्ड नोटिफिकेशन पर हम चलते हैं तो ओल्ड नोटिफिकेशन में सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट जो कि फ्रेंड्स एसएससी की पोस्ट है उसके लिए फ्रेंड्स जो इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया था वो फ्रेंड्स आपका सेम रहता है। हम यहाँ पर बात करेंगे इसके सिलेक्शन प्रोसेस की, मतलब इसमें जो सिलेक्शन है वो आपका कैसे होगा। तो देखिए स्कीम ऑफ एग्जाम की बात कर लेते हैं तो सबसे पहले स्कीम ऑफ एग्जाम में आपका होगा प्री एग्जाम। अब प्री एग्जाम तीन सेक्शन में डिवाइडेड है। पहला सेक्शन है इंग्लिश लैंग्वेज का, जिसके 30 क्वेश्चन होंगे 30 मार्क्स के और 20 मिनट का समय आपको मिलेगा और ये इंग्लिश लैंग्वेज में आपको अवेलेबल होगा। सेकंड जो, जो सेक्शन है वो है रीजनिंग एबिलिटी का, इसके 35 क्वेश्चन होंगे 35 मार्क्स के, 20 मिनट का समय आपको मिलेगा। इंग्लिश एंड हिंदी दोनों ही लैंग्वेज में आपको ये अवेलेबल होगा। इसके बाद है न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड, इसके 35 क्वेश्चन होंगे 35 मार्क्स के और 20 मिनट का समय आपको मिलेगा और ये बाइंगुलर लैंग्वेज मतलब इंग्लिश एंड हिंदी दोनों ही लैंग्वेज में आपको अवेलेबल होगा। तो यहाँ पर टोटल 100 क्वेश्चन है, 100 मार्क्स का है और एक घंटे की ड्यूरेशन आपकी रहती है। फेज वन जो है फ्रेंड्स ओनली क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा। इसमें देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग वन फोर्थ की रहेगी और फेज टू के लिए फ्रेंड्स एक सीट पर 10 कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा। इसके बाद मेन एग्जाम होगा। मेन एग्जाम फ्रेंड्स पांच सेक्शन में डिवाइड है। पहला सेक्शन है रीजनिंग या इंटेलिजेंस, इसमें देखिए 40 क्वेश्चन होंगे 60 मार्क्स के, 35 मिनट का ड्यूरेशन है और इंग्लिश एंड हिंदी दोनों ही लैंग्वेज में आपको अवेलेबल होगा।
सेकंड टॉपिक होगा जनरल या इकोनॉमी या फाइनेंशियल अवेयरनेस, इसके 40 क्वेश्चन होंगे, 40 मार्क्स के, 20 मिनट का समय मिलेगा, बैंगलोर लैंग्वेज में होगा। तीसरा है इंग्लिश लैंग्वेज का, इसके 30 क्वेश्चन होंगे, 40 मार्क्स का पेपर होगा, 30 मिनट की ड्यूरेशन होगी, इंग्लिश लैंग्वेज में आपको ये अवेलेबल होगा। और क्वांट एप्टीट्यूड के 40 क्वेश्चन होंगे, 60 मार्क्स के, 35 मिनट की ड्यूरेशन होगी और इंग्लिश एंड हिंदी दोनों ही लैंग्वेज में आपको ये अवेलेबल होगा। टोटल फ्रेंड्स 150 क्वेश्चन है, 200 मार्क्स का पेपर है, 2 घंटे की ड्यूरेशन आपकी यहाँ पर रहेगी। अब पांचवा जो सेक्शन है वो है डिस्क्रिप्टिव पेपर का। डिस्क्रिप्टिव पेपर में फ्रेंड्स इंग्लिश लैंग्वेज आपकी यहाँ पर पूछी जाएगी, जिसमें emphasis on comprehension and analysis आपसे पूछा जाएगा। इसमें 3 क्वेश्चंस आपके होंगे, लेटर के, प्रीसिस और आपके कंप्रेशन के। 30 नंबर का पेपर आपका होगा, 45 मिनट का समय रहेगा, इंग्लिश लैंग्वेज में आपको कंप्लीट करना होगा। ओवरऑल बात करें तो एक सौ तिरपन क्वेश्चन है, 230 नंबर का पेपर है, 2 घंटे 45 मिनट का समय आपको मिलता है। अब फेज 2 का जो मार्क्स है वही आपके कंसीडर किए जाएंगे फाइनल सिलेक्शन के लिए। नेगेटिव मार्किंग 1/4 की रहेगी और descriptive paper friends only online mode में ही आपका होगा। इसमें आपको स्क्रीन पर आपके क्वेश्चंस आपके मिलेंगे, जो कि आपको कीबोर्ड के सहायता से आपको आंसर टाइप करने हैं। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए वन रेशो फाइव पर मतलब एक सीट पर 5 कैंडिडेट को बुलाया जाएगा नेक्स्ट फेज के लिए, जो कि है computer skill test, computer data entry test. यहाँ पर देखिए फ्रेंड जो स्किल टेस्ट है इसमें आपकी एक्यूरेसी और स्पीड चेक की जाएगी। मिनिमम जो रिक्वायरमेंट है वो 5000 की डिप्रेशन पर आवर की है और शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट जो कि स्किल टेस्ट में होंगे उनको ही फ्रेंड्स आगे की जो प्रोसेस है उसमें पार्ट लेने दिया जाएगा। तो ये आपका सिलेक्शन प्रोसेस है। इसके बाद फ्रेंड्स मेरिट लिस्ट बनेगी और उसके बाद आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। Centre of exam friends already आपको यहाँ पर दिए गए हैं, सेंटर्स चेंज नहीं होते, ऑल इंडिया सेंटर्स आपको यहाँ पर अवेलेबल हो जाते हैं। तो यहाँ पर जो जानकारी है वो मैंने आपको प्रोवाइड कर दी है, इसका ओल्ड नोटिफिकेशन भी मैंने आपको शो कर दिया है, लेटेस्ट शॉर्ट नोटिस भी आपको शो कर दिया है और बाकी की जानकारी आप Jobrasta डॉट कॉम पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको अपडेट पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.